हेलो बच्चों, कैसे हो आप सब? My name is Sanya Nair, your chemistry mentor, और आप सभी का तहे दिल से स्वागत करती हूँ Junoon Batch के आज के लेक्चर में। तो बच्चों, जैसे कि आपको दिख रहा है कि हम आज के लेक्चर में पढ़ने वाले हैं Acids, Bases and Salts, वो भी इन वन वीडियो। इसी वीडियो में चैप्टर को शुरू करेंगे, इसी वीडियो में चैप्टर को खत्म भी कर देंगे। और मैं दावे के साथ कह सकती हूँ कि जब ये चैप्टर खत्म होगा, जब ये वीडियो खत्म होगी, तो आपको इस चैप्टर के सारे कॉन्सेप्ट्स जो हैं क्रिस्टल क्लियर हो जाएंगे। क्योंकि मैंने देखा है कि बच्चे जो है ना वो Acids, Bases and Salts का नाम सुन के घबरा जाते हैं, ओहो मुश्किल होगा, हमें कैसे समझ आएगा। बट बच्चों, no fear when Sanya ma'am is here. तो इसी के साथ बच्चों अपना लेक्चर शुरू करते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं बच्चों Acids, Bases and Salts. और मेरा सबसे पहला सवाल आप लोगों से ये है कि बच्चों, ये है हमारा लेमन जूस, सपोज करते हैं भाई ये है हमारा लेमन जूस नींबू, और ये है हमारा सोप सॉल्यूशन। तो अगर मैं आपसे कहूं कि इन दोनों में क्या अंतर है, तो आप कहेंगे कि मैम, मैम हम ये कह सकते हैं कि ये देखने में अलग हैं, इनकी अपीयरेंस अलग है, ठीक है। यस मैम, हो सकता है ना कि बच्चों इसमें you know bubbles होंगे सोप सॉल्यूशन में, इसमें नहीं होंगे। दूसरा आप कहेंगे मैम इनका ना कलर डिफरेंट है, तो मैं कहूंगी बहुत बढ़िया, यस इनका कलर डिफरेंट है। तो ठीक है बच्चों, लेमन जूस और सोप सॉल्यूशन की अपीयरेंस डिफरेंट है, कलर डिफरेंट है एंड सो ऑन। तो क्या इन दोनों में बस यही अंतर है कि इनका कलर अलग है, इनकी अपीयरेंस अलग है, कोई और डिफरेंस नहीं है इन दोनों में? तो बच्चों अब मैं आप लोगों ने इनको आंखों से तो देख लिया, ठीक है। अब let us suppose आप कहेंगे मैम आंखों से तो देख लिया, इसको टेस्ट कर लेते हैं। तो बच्चों जब हम इस लेमन जूस को टेस्ट करेंगे ना, तो आप तो भाई जानते हो लेमन को ऐसे टेस्ट करो तो कैसी आवाज आती है, एकदम ऐसी आवाज आती है। मतलब कि लेमन जूस क्या होता है, लेमन जूस होता है बच्चों खट्टा। कैसा होता है? एकदम खट्टा होता है, है ना, जिसको हम English में सार भी बोलते हैं। बच्चों कुछ लोग सावर बोलते हैं, कुछ सौर बोलते हैं, कुछ सार बोलते हैं, ये आपके प्रोनाउंसिएशन पर डिपेंड करता है, ठीक है। तो खट्टा होता है लेमन जूस, जिसको हम English में सार बोलते हैं। अब बच्चों सोप सॉल्यूशन को आपको टेस्ट नहीं करना है, पर इसमें आपको मैम की बात मान लेनी है। मैम कहती है कि सोप सॉल्यूशन होता है बच्चों कड़वा। कैसा होता है बच्चों सोप सॉल्यूशन? सोप सॉल्यूशन होता है कड़वा, जिसको हम English में बिटर भी बोलते हैं।
हाँ कि ना? तो बच्चों जब हमने आंखों से देखा था तो हमको अपीयरेंस कलर में डिफरेंस दिखा था। जब हमने टेस्ट करा लेमन जूस को तो वो हमें खट्टा दिखा, खट्टा दिखा नहीं, खट्टा फील हुआ, टेस्ट हुआ। और जब हमने सोप सोल्यूशन को टेस्ट नहीं करना, मैम की बात माननी है, सोप सोल्यूशन कैसा होता है? कड़वा होता है, बिटर होता है। तो अब आप कहेंगे कि मैम आखिर क्यों, क्यों लेमन जूस खट्टा है और सोप सोल्यूशन कड़वा है? तो बच्चों आपके इस क्यों का जवाब है, आपके इस क्यों का जवाब है इनके नेचर में। किसमें? इनके नेचर में। तो मेरे प्यारे बच्चों ये जो लेमन जूस होता है ना, लेमन जूस होता है एसिडिक इन नेचर। कैसा होता है? एसिडिक इन नेचर होता है। और जो हमारा सोप सॉल्यूशन है, soap solution is basic in nature. Soap solution का नेचर कैसा है? बेसिक। और लेमन जूस का नेचर कैसा है? एसिडिक। ठीक है, क्लियर होगी बच्चों ये बात, समझ आ गया? अब हमने ना देखो बहुत बार ऐसा सुना है किसी के भी मुंह से, ये चीज एसिडिक है, ये चीज बेसिक है, ओह एसिडिटी हो गई, चलो अल्कलाइन वाटर पी लेते हैं। आपने ये शब्द Acids Bases, ये शब्द कभी ना कभी सुने हैं, ठीक है। बट ये बताइए बच्चों कि आखिर इन Acids और Bases का पता लगाया कैसा जाए, कैसे इनका पता लगाया जाए, आइए देखते हैं। तो बच्चों मेरे पास ना बहुत सारी चीजें हैं। लेट अस सपोज बच्चों मेरे पास नींबू है, विनेगर है, कर्ड है, सोप है, शैम्पू है और बेकिंग सोडा है। तो चलिए इनके बच्चों टेस्ट के बारे में बात कर लेते हैं। आप जानते हैं कि लेमन जूस कैसा होता है। लेमन जूस होता है बच्चों खट्टा, जिसको हम English में सार बोलते हैं, ठीक है। विनेगर बच्चों, विनेगर पता है किचन में मिलता है, वो खाने में भी डाला जाता है, मम्मी को ब-, बोलना वो आपको दिखाएंगी। तो विनेगर भी कैसा होता है बच्चों? विनेगर भी खट्टा होता है। फिर बारी आती है दही की। दही कर्ड, कर्ड भी कभी खाया हो तो कर्ड भी कैसा होता है? खट्टा होता है। तो हम यहाँ क्या लिख देंगे? सार लिख देंगे। अब बारी आती है बच्चों सोप की। ये चीजें तो भाई हमने कर ली टेस्ट, इनको टेस्ट नहीं करना है। सोप कैसा होता है बच्चों? जब मैम कहती है तो मैम की बात मान लो, थोड़ी सी तो बात मान सकते हो मैम की। तो सोप कैसा होता है बच्चों? Soap is bitter in taste. Shampoo जिससे हम अपने बाल धोते हैं, शैम्पू भी कैसा होता है? बिटर होता है, कड़वा होता है टेस्ट में। और बच्चों baking soda, baking soda baking के लिए यूज करा जाता है, नाम से ही पता लग रहा है। तो बेकिंग सोडा भी बेटा जी कैसा होता है? कड़वा होता है, बिटर इन टेस्ट। तो अब प्यारे बच्चों आपको ये देखने को मिल रहा होगा कि कुछ चीजें तो खट्टी हैं और कुछ चीजें कड़वी हैं।
तो मेरे प्यारे प्यारे बच्चों, जो चीजें खट्टी हैं वो चीजें क्या होती हैं? वो होती हैं Acids. Acids कैसे होते हैं? Acids are sour in taste. Acids जो होते हैं वो टेस्ट में खट्टे होते हैं। और अगर हम इन बिटर चीज़ों की, इन कड़वी चीज़ों की बात करें तो ये सारी चीज़ें क्या हैं? ये सारी चीज़ें हमारी बेस हैं। तो हम कह सकते हैं कि bases are bitter in taste. Bases का टेस्ट कैसा होता है? बिटर होता है। ठीक है बच्चों, नेचर समझ आ गया कि भाई Acids कैसे हैं? Acids हैं खट्टे, और Bases कैसे हैं? Bases होते हैं कड़वे। तो ये चीज समझ आ गई आपको कि नहीं आई? आ गई? बहुत बड़े बच्चों, चलो अब हम आगे चलते हैं और एक एक करके Acids और Bases को बहुत अच्छे से समझते हैं। तो सबसे पहले बच्चों, जैसे मैंने बात करी कर्ड की, लेमन जूस की, विनेगर की, ऑरेंज जूस की, ये सब आपने कभी ना कभी ये चीज़ें टेस्ट करी होंगी एंड आप बहुत अच्छे से जानते हैं कि ये सारी चीज़ें क्या होती हैं, ये सारी चीज़ें खट्टी होती हैं यानी कि सार होती हैं। और अब हम जानते हैं कि ये सारी चीज़ें आखिर हैं क्या, ये सारी चीज़ें हैं Acids, क्योंकि acids are sour in taste. देखिए बच्चों, acids are sour in taste. ठीक है, ये बात समझ आ गई। तो अब अगर हम आगे बढ़ें और Acids को थोड़ी और डिटेल में जानें तो हम आते हैं बच्चों अपने टॉपिक पे, which is classification of acids, कि हम Acids को आखिरकार कैसे क्लासिफाई कर सकते हैं, ठीक है, कैसे कैटेगराइज कर सकते हैं। तो my dear students, Acids को क्लासिफाई करा जाता है इनटू ऑर्गेनिक या फिर नेचुरल Acids, या फिर इनटू इनऑर्गेनिक या फिर आर्टिफिशियल या फिर मिनरल Acids. देखिए बच्चों, ध्यान से देखते हैं, ऑर्गेनिक या नेचुरल Acids, भाई हमें नाम से बच्चों आधी डेफिनेशन तो ना नाम देख के ही समझ आ जाती है। ऑर्गेनिक या नेचुरल Acids, नाम से ही पता लग रहा है ऐसे Acids जो हमें नेचर से मिलते हैं। Acids which are obtained from natural sources, ऐसे Acids जो हमें नेचुरल सोर्सेज से मिलते हैं यानी कि नेचर से मिलते हैं, उन्हें कहा जाता है बच्चों ऑर्गेनिक या नेचुरल Acids. तो अब अगर हम इसका उल्टा कर दें, आर्टिफिशियल Acids, इनऑर्गेनिक Acids या मिनरल Acids, ऐसे Acids जो ह्यूमंस द्वारा सिंथेटिकली, आर्टिफिशियली लैब्स में बनाए जाते हैं, उनको कहा जाता है इनऑर्गेनिक, आर्टिफिशियल या mineral acids. So acids prepared in the laboratories, prepared artificially in the laboratories या फिर लैब्स, उनको क्या कहा जाता है बच्चों? उनको कहा जाता है इनऑर्गेनिक, आर्टिफिशियल या मिनरल Acids. इसके तो भी एग्जांपल्स पढ़ने वाले, जस्ट एक सेकंड बाद पढ़ेंगे। इसके बच्चों आप एग्जांपल्स देखिए इनऑर्गेनिक, आर्टिफिशियल या मिनरल Acids के, और आपने इनके बच्चों नाम सुने भी होंगे, जैसे कि हाइड्रोक्लोरिक एसिड, जैसे कि बच्चा हाइड्रोक्लोरिक एसिड। और अब आपको इनके फॉर्मूलाज भी थोड़े-थोड़े पता होने चाहिए, जो कि होता है HCl। जैसे कि बच्चों एग्जाम्पल हो गया सल्फ्यूरिक एसिड, क्या एग्जाम्पल हो गया? सल्फ्यूरिक एसिड, जिसका बच्चा फॉर्मूला होता है H2SO4। जैसे कि हो गया आपके पास नाइट्रिक एसिड, जिसका फॉर्मूला होता है HNO3 and so on. और बहुत सारे एग्जाम्पल्स हैं, बट ये कुछ हमारे इंपॉर्टेंट लर्न करने वाले एग्जाम्पल्स हैं जिनका आपको फॉर्मूला भी पता होना अब चाहिए। ठीक है बच्चों, इनऑर्गेनिक या आर्टिफिशियल Acids के एग्जाम्पल्स तो हो गए। अब चलते हैं अपने नेचुरल या ऑर्गेनिक Acids के एग्जाम्पल्स पे, और आपको ये पढ़ने में बहुत मजा आएगा क्योंकि ये वाले जो Acids हैं ना, ये ऐसी ऐसी चीजों में मिलते हैं जिनके बारे में आपने कभी सोचा भी नहीं होगा। तो चलिए बच्चों देखते हैं नेचुरल Acids. तो सबसे पहला बच्चा जो हमारा नेचुरल एसिड है वो है हमारा acetic acid, which is nothing but vinegar. ये कौन सा एसिड होता है बच्चों? विनेगर में कौन सा एसिड है? एसिटिक एसिड है। आप जाना मम्मी के पास किचन में और कहना मम्मी मुझे विनेगर दिखाओ, वो खाने में भी डलता है, जनरली चाइनीज खानों में ज्यादा डलता है, ठीक है। तो वो क्या है बच्चों? वो नेचर से ऑब्टेन होता है, तो this is a natural acid. फिर आता है बच्चों फॉर्मिक एसिड। जब हमें चींटी काट जाती है तो क्या होता है, हमें बड़ी जलन होती है, हमारा हाथ लाल हो जाता है, फोड़ा भी हो जाता है कभी कभार। तो जब चींटी काटती है ना तो क्या होता है, वो इंजेक्ट करती है कौन सा एसिड बच्चा? फॉर्मिक एसिड। कौन सा? Formic acid. तो ये भी हमें नेचुरल चीज से मिला, तो ये क्या हो गया हमारा ऑर्गेनिक या नेचुरल एसिड। फिर बच्चों सिट्रिक एसिड पाया जाता है नींबू में और भी बहुत सारी चीजों में, तो ये कौन सा हो गया हमारा citric acid in lemons. Lactic acid बच्चों दही में पाया जाता है और बहुत सारी चीजों में मैं आपको एक एक एग्जाम्पल दे रही हूं ताकि आपको लर्न करना आसान हो जाए। ये सारे Acids और बहुत बहुत चीजों में भी पाए जाते हैं, ठीक है। तो लैक्टिक एसिड बच्चों दही में पाया जाता है। अब आपको पता लगा कि दही खट्टा क्यों टेस्ट करता है, क्योंकि दही में एसिड होता है and acids are sour in taste. Next है बच्चों ऑक्सैलिक एसिड। ऑक्सैलिक एसिड पाया जाता है किसमें? पालक में पाया जाता है। अब I don't know, हम, हम जब छोटे थे ना, हमारे बचपन में कार्टून आता था पोपाय करके। तो जब पोपाय जो है ना बड़ा हार रहा होता था, है ना, तो क्या करता था वो पालक निकालता था, खा लेता था और एकदम स्ट्रांग हो जाता था, ठीक है। तो देख रहे हैं बच्चों पालक में कितनी ताकत होती है और पालक में एसिड कौन सा होता है? Oxalic acid. फिर है बच्चों एस्कॉर्बिक एसिड।
आपने सुना होगा कि मम्मी कहती हैं आंवला भी सेहत के लिए बहुत अच्छा है, आंवला खाओ आंवला खाओ। मेरे को तो बचपन में मम्मी ना आंवला कैंडी खिलाती थी जो कि खट्टी होती थी। क्यों खट्टी होती थी? क्योंकि उसमें एस्कॉर्बिक एसिड होता था and acids are sour in taste. समझ आ रही है बच्चों? नेक्स्ट है बच्चों टार्ट्रिक एसिड, जो कि इमली में पाया जाता है। इमली को English में टैमरिंड बोलते हैं ना, तो टैमरिंड में कौन सा एसिड पाया जाता है? Tartaric acid. और क्या आपने वो गाना सुना है, इमली का बूटा बेरी का बेर, इमली खट्टी? तो अब आपको समझ आया कि इमली खट्टी क्यों है आखिरकार, क्योंकि इमली में होता है बच्चों tartaric acid and acids are sour in taste. Acids taste में कैसे होते हैं? खट्टे होते हैं। तो बच्चों क्या आपको नेचुरल Acids के कुछ एग्जाम्पल्स देखने को मिले और क्या आपको वो समझ आ गए? आए कि नहीं आए? <laughs> बहुत बढ़िया बच्चों। चलिए नेक्स्ट जो हमारी Acids की क्लासिफिकेशन है वो है my dear students strong acids and weak acids. कैसे Acids बच्चों? Strong acids and weak acids. नाम से ही पता लग रहा है ऐसे Acids जो ज्यादा स्ट्रॉन्ग है और इनकी स्ट्रॉन्ग और वीकनेस जो है वो आप थोड़ी हायर क्लासेस में जाके पढ़ेंगे कि कैसे स्ट्रॉन्ग कैसे वीक। बट मैं आपको यही बताना चाहती हूँ कि जो एसिड स्ट्रॉन्ग है, जैसे कि, जैसे कि बच्चों अभी हमने पीछे देखा hydrochloric acid, sulphuric acid, nitric acid, H N O three and so on, ये सब होते हैं बच्चों हमारे स्ट्रॉन्ग Acids. कौन से होते हैं? Strong acids. और अभी हमने देखा कि ये किस एसिड के एग्जाम्पल हैं? ये एग्जाम्पल्स हैं इनऑर्गेनिक, आर्टिफिशियल या मिनरल Acids के। तो क्या मैम ये लिख सकती हैं कि इनऑर्गेनिक, आर्टिफिशियल या फिर मिनरल Acids स्ट्रॉन्ग Acids होते हैं? हाँ कि ना, बताओ बच्चों मुझे। यस, बहुत बढ़िया। तो इनऑर्गेनिक, आर्टिफिशियल या जो मिनरल Acids होते हैं वो बच्चों ताकतवर स्ट्रॉन्ग Acids होते हैं। और अब आइए बच्चों वीक Acids पे। वीक Acids के हमारे एग्जाम्पल्स होते हैं जैसे कि हमारा ऑक्सैलिक एसिड हो गया, ठीक है, जैसे कि हमारा लैक्टिक एसिड हो गया, जैसे कि हमारा सिट्रिक एसिड हो गया एंड सो ऑन। और बहुत सारे एग्जाम्पल्स हैं, ठीक है। अब मैं आपको बहुत सारे एग्जाम्पल्स दे दूं फिर आप घबरा जाओ कि यार सही ब-, हमें सही लगता था कि Acids Bases Salts मुश्किल चैप्टर है। नहीं, आप फ्यू एग्जाम्पल्स लर्न करिए, बट जब आपको वो लर्न होंगे और आपके कॉन्सेप्ट क्लियर होंगे ना तो आपको अच्छा लगेगा। ये सफिशिएंट एग्जाम्पल्स हैं, कम नहीं है। तो बच्चों oxalic acid, lactic acid, citric acid, ये सब हमने अभी अभी जस्ट पढ़े हैं यहाँ पे नेचुरल Acids में। देखिए हमारा बच्चों ऑक्सैलिक एसिड हो गया, लैक्टिक एसिड हो गया, सिट्रिक एसिड, ये सारे, ये सारे, ये सब क्या होते हैं बच्चों? नेचुरल Acids हमारे वीक Acids होते हैं। तो अगर आपको कभी कोई क्वेश्चन में कहे कि वीक एसिड का कोई एग्जाम्पल दो, तो आप इनमें से बच्चा कोई भी एग्जाम्पल लिख सकते हैं। तो क्या अब मैं कह सकती हूं कि हमारे natural acids are weak acids?
एंड हमारे इनऑर्गेनिक या artificial acids are strong acids. तो बच्चों क्या आपको Acids की पूरी कहानी समझ आ गई कि acids are sour in taste, acids को हम क्लासिफाई कर सकते हैं एज ऑर्गेनिक Acids या फिर इनऑर्गेनिक Acids. इनके हमने एग्जाम्पल्स देखे, इनके हमने एग्जाम्पल्स देखे और फिर हमने ये निष्कर्ष निकाला, ये निचोड़ निकाला कि हमारे जो नेचुरल Acids होते हैं वो वीक होते हैं और हमारे जो आर्टिफिशियल Acids होते हैं वो हमारे ताकतवर यानी कि स्ट्रॉन्ग Acids होते हैं। और हमने इन दोनों से रिलेटेड बहुत सारे एग्जाम्पल्स पढ़े। तो क्या आप लोगों को Acids क्लियर हो गया? मुझे कमेंट्स में जरूर बताना बच्चों। चलिए अब अगर एसिड समझ आ गया तो Bases भी क्लियर हो जाएगा। तो बच्चों हमने पढ़ा है कि Bases कैसे होते हैं। Bases are bitter in taste. कैसे होते हैं? Bases जो हैं बच्चों वो टेस्ट में कड़वे होते हैं, जैसे कि baking soda, shampoo, cucumber, soap. बच्चों इन चीजों को तो, बाकियों को तो शैम्पू सोप वगैरह को तो मैं टेस्ट करने को क्या कह रही हूँ, मना कर रही हूँ, बट एक खीरा तो आप खा के देख सकते हो। होता है ना कभी कभार ऐसा कि खीरा बड़ा कड़वा निकल आता है, एकदम मुंह का टेस्ट खराब हो जाता है, है ना। तो खीरा क्या है? कड़वा है, और अगर कड़वा है मतलब वो बेस है, बेस का एग्जाम्पल है। ठीक है बच्चों, तो bases are bitter in taste. और बच्चों Bases की एक और प्रॉपर्टी होती है कि जब ना let us suppose आप सोप लो अपने हाथ में, ये रहा सोप, थोड़ा सा आप अपना सोप अपने दो फिंगर्स के बीच में रब करो तो आपको कैसा फील होगा? आपको स्लिपरी सा फील होगा, आपको चिकना चिकना फील होगा, है ना। सेम आप शैम्पू के साथ कर लो, शैम्पू भी आपको स्लिपरी लगेगा, चिकना लगेगा। तो बच्चों हम ये भी कह सकते हैं कि bases are slippery to touch. और स्लिपरी को बच्चों हम रिप्लेस कर सकते हैं सोपी से। कभी कभार ऐसा होता है ना, मम्मी कहती है मैंने अभी ये साफ करा है, नीचे साबुन है, ध्यान से चलना, कहीं फिसल मत जाना। तो मतलब स्लिपरी और सोपी, इन दोनों वर्ड्स को हम एक दूसरे की जगह यूज कर सकते हैं। हाँ कि ना? अगर कोई चीज स्लिपरी है तो हम उसको सोपी भी बोल सकते हैं, क्योंकि सोप तो स्लिपरी ही होता है। तो बच्चों bases are bitter in taste and soapy to touch. तो हमारे सारे Bases कैसे होते हैं? हमारे Bases स्लिपरी होते हैं, चिकने होते हैं और साथ ही साथ वो कड़वे होते हैं, यानी कि बिटर होते हैं। क्लियर है बच्चों, समझ आ गया? चलो फिर ये समझ आ गया तो कुछ एग्जाम्पल्स देख लो भाई Bases के। Bases ने क्या गुनाह करा है? तो बच्चों एग्जाम्पल्स देखिए, जैसे calcium hydroxide, ammonium hydroxide, sodium hydroxide, potassium hydroxide, magnesium hydroxide. तो बच्चों कैल्शियम हाइड्रोक्साइड एक बेस है जो लाइम वाटर, जिससे लाइम वाटर बनता है। अब आप कहेंगे मैम लाइम वाटर, लाइम मतलब लेमन, लेमन मतलब खट्टा और खट्टा तो मतलब एसिड। तो मैम आप कैसे कह सकते हैं कि लाइम वाटर मतलब बेसिक? तो बच्चों Science में, Science में लाइम वाटर और लेमन वाटर में बहुत अंतर है। लाइम वाटर और लेमन वाटर में बहुत अंतर है। Lime water is nothing but calcium hydroxide का सॉल्यूशन, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड का सॉल्यूशन जो कि बेसिक है, जो कि एक बेस है। और अपना जो लेमन वाटर है, अगर नींबू को पानी में निचोड़ दिया तो वो जो लेमन वाटर है, लेमन है, वो क्या है? एसिडिक है। तो बेटा जी हमारे लाइम वाटर और लेमन वाटर में बहुत अंतर है साइंस की भाषा में, ठीक है। तो हमारा calcium hydroxide is lime water. Ammonium hydroxide बच्चों विंडो क्लीन करने के लिए यूज होता है और भी among many other uses. Sodium hydroxide, potassium hydroxide आप हायर क्लासेस में पढ़ेंगे कि बच्चों इनसे हम सोप्स एंड डिटर्जेंट्स बनाते हैं, ये भी बेसिक होते हैं। मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड से बच्चों मिल्क ऑफ मैग्नीशिया, ऐसा होता है ना जब हम बड़ी सारी पैटी बर्गर, मम्मी कहती है आज मैंने घिया बनाया है, तो हम कहते हैं ना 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 घिया तो नहीं खाएँगे हम, हम तो पैटी पिज्जा बर्गर चाउमीन ये सब खाएँगे। तो बच्चों हमारा जो स्टमक है ना, हमारी स्टमक प्रोड्यूस करती है hydrochloric acid. Can you imagine, एक इतना स्ट्रॉन्ग एसिड हमारे स्टमक में प्रोड्यूस होता है। तो देख रहे हैं आपके नेचर कितनी अमेजिंग है। तो हमारी स्टमक में हाइड्रोक्लोरिक एसिड प्रोड्यूस होता है ताकि खाना डाइजेस्ट हो सके। बट बच्चों अगर आप बहुत सारा खाना खा लोगे, खा लोगे, पिज्जा बर्गर पैटी सब कुछ खा लोगे, तो जितना खाना खाओगे उतना एसिड रिलीज होगा उसको डाइजेस्ट करने के लिए। तो जब बच्चों हमारी स्टमक में एक्सेस एसिड रिलीज हो जाता है तो हमें क्या होती है, हमें एसिडिटी होती है, हमारे पेट में जलन होती है, छाती में जलन होती है, कभी कभार तो हमारे मुंह तक भी वो एसिड पहुंच जाता है, है ना, तो उसको कहते हैं एसिडिटी। तो बच्चों उस एसिडिटी की काट क्या है, उस एसिडिटी के लिए हम डाइजीन ले लेते हैं, इनो ले लेते हैं, you know कुछ मेडिसिन ले लेते हैं। तो बच्चा अगर हमें एसिडिटी हुई है तो बच्चों हमें उस एसिडिटी को काटने के लिए एक एंट एसिड, एंटी एसिड हमें क्या लेना पड़ता है, एक एंट एसिड लेना पड़ता है। मतलब जो एसिड के एंटी है वो चीज हमें लेनी पड़ती है, जैसे डाइजीन ले ली, इनो ले लिया, है ना। और इन सब में क्या होता है, ये एंटासिड्स में बेसिस होते हैं और वन ऑफ द बेस जो एंटासिड्स में पाया जाता है वो है मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड। तो बच्चों ये पॉइंट आपको क्लियर हो गया कि एसिडिटी को खत्म करने के लिए, एसिडिटी का नाश करने के लिए हम बेसिस को कंज्यूम करते हैं, जो कि मैं अभी आपको इसी क्लास में आगे पढ़ाऊंगी कि क्यों और कैसे। बट एसिडिटी का नाश करने के लिए हम बेसिस का यूज करते हैं and magnesium hydroxide is one of those bases जिनका प्रयोग किया जाता है। तो ये आपके कुछ बेसिस के एग्जाम्पल्स हो गए।
मूविंग फर्दर बच्चों, अब जैसे हमने Acids की क्लासिफिकेशन पढ़ी तो आइए Bases की भी क्लासिफिकेशन पढ़ लेते हैं। अब वही सेम है, वही सेम टू सेम। Bases है बच्चों हमारे क्लासिफाइड हैं into strong base and weak base. और आपको नाम से ही पता लग रहा है, स्ट्रॉन्ग मतलब एकदम ताकतवर और वीक मतलब लेस पावरफुल, है ना। ठीक है बच्चों, वीक Bases को हम माइल्ड Bases भी कहते हैं, माइल्ड है ये, माइल्ड Bases, ठीक है। अब बच्चों एग्जाम्पल देखिए, स्ट्रॉन्ग Bases का हमारा एग्जाम्पल हो गया सोडियम हाइड्रोक्साइड। फॉर्मूला बच्चों पता होना चाहिए, NaOH, potassium hydroxide, potassium hydroxide formula होता है बच्चों KOH। और भी बहुत एग्जाम्पल्स हैं, ठीक है। वीक Bases के बच्चों आप एग्जाम्पल्स देखिए, magnesium hydroxide MgOH whole twice, ammonium hydroxide NH4OH and so on and so forth. तो ये हमारे एग्जाम्पल्स है बच्चों कुछ वीक Bases के एंड स्ट्रॉन्ग Bases के। तो अब बच्चों ये एग्जाम्पल्स पढ़े ही हैं तो ज़रा इनके बारे में थोड़ी जानकारी भी पा लेते हैं कि कौन सा बेस कहाँ यूज होता है। आखिरकार Bases एवं ही पढ़ रहे हैं कि आखिर इनका कुछ इस्तेमाल भी है ज़िंदगी में। तो आइए बच्चों देखते हैं। सबसे पहला है हमारे पास सोडियम हाइड्रोक्साइड। तो बच्चों सोडियम हाइड्रोक्साइड जो है वो एक लैब रिएजेंट है। जब आप हायर क्लासेस में जाएंगे तो आपको लैब्स में लेके जाया जाएगा, ठीक है। तब आपको वहां देखने को मिलेगा कि वहां पे सोडियम हाइड्रोक्साइड NaOH use किया जाता है एक्सपेरिमेंट्स करने के लिए। So it is a lab reagent and it is use for the manufacturing of medicine, ठीक है। पोटेशियम हाइड्रोक्साइड बच्चों जैसे हमने पीछे भी देखा, पोटेशियम हाइड्रोक्साइड जो है वो लिक्विड सोप, लोशन, शैम्पू ये सब बनाने के लिए यूज होता है। साथ ही साथ it is use for the production of disinfectants, ठीक है। अमोनियम हाइड्रोक्साइड एक स्टेन रिमूवर है बच्चों, दाग अच्छे हैं वो ऐड देखिए तो बच्चों दागों को हटाना है, स्टेन रिमूवर। देन है बच्चों manufacturing of nylon, plastics and dyes, ठीक है। देन बच्चों magnesium hydroxide, preparation of antacids, जैसे मैंने अभी आपको पीछे बताया कि magnesium hydroxide is one of the base जो कि हमारे एंटासिड्स बनाने के लिए यूज होता है, जो हमारे को एसिडिटी से राहत देते हैं। Preparation of antacids to neutralise acidity in our stomach, same बात बोली मैम ने, बोली कि नहीं बोली? <laughs> ठीक है बच्चों, तो ये कुछ यूजेस थे, एक बार आप इनको अच्छे से देख लीजिए, ठीक है। देख लिया, चलो बहुत बढ़िया बात है बेटा, यूजेस हो गए Bases के। चलो <laughs> अब बच्चों हम इस क्वेश्चन पे आते हैं जो कि मैं आपसे पूछना भी चाहती हूँ कि मैम ने आपको बताया कि जो हमारे Acids हैं वो खट्टे हैं और Bases हैं जो कड़वे हैं, बट आप ऐसे राह चलते कोई भी चीज ऐसे जमीन से उठा के तो नहीं टेस्ट कर लोगे ना, यार चल इस चीज को टेस्ट करते हैं कि ये खट्टी है या कड़वी है तो मैं बताऊंगा ये एसिड है या बेस है। आप हर चीज को तो ऐसे उठा के टेस्ट नहीं कर सकते, सही बात है कि नहीं? तो कोई तो चीज ऐसी होगी ना जो हमें बताती है कि भाई टेस्ट मत करो प्लीज, मैं, मैं योद्धा बन के आगे आता हूं और मैं बताऊंगा कि ये चीज एसिड है या बेस है। तो बच्चों वो योद्धा, वो सब्सटेंस जो हमें बताता है कि ये चीज एसिड है, ये चीज बेस है या फिर ये चीज न्यूट्रल है, वो योद्धा कौन है बच्चों? वो योद्धा है इंडिकेटर। वो योद्धा कौन है? इंडिकेटर। तो नाम से ही बच्चा पता लग रहा है कि Indicators क्या करते हैं। Indicators हमारी हेल्प करते हैं टू इंडिकेट। Indicators हमारी हेल्प करते हैं बताने में, इंडिकेट करने में कि कौन सी चीज एसिड है, कौन सी चीज बेस है और कौन सी चीज न्यूट्रल है। तो अब इससे पहले कि आप पूछे कि मैम न्यूट्रल क्या होता है, मैम ही आपको बता देंगी। अब बच्चों देखो, दुनिया की हर एक चीज खट्टी या कड़वी तो नहीं हो सकती। अब पानी पीते हो जो आप, क्या पानी खट्टा या कड़वा होता है? No ma'am. चीनी खाते हो तो चीनी खट्टी या कड़वी होती है? मैम कैसी बातें कर रहे हो, चीनी तो मीठी मीठी होती है। तो वही मैं कहना चाहती हूँ my dear students, दुनिया की हर एक चीज एसिड या बेस नहीं होती है। तो बच्चों जो चीज ना ही एसिड है, जो चीज ना ही बेस है, उन चीजों को बेटा हम न्यूट्रल बोलते हैं। क्या बोलते हैं? न्यूट्रल बोलते हैं। तो Indicators हमारी मदद करते हैं Acids, बेस और न्यूट्रल सब्सटेंसेस को डिस्टिंग्विश करने में, उनके बीच में अंतर बताने में कि हाँ भाई ये चीज एसिड है, ये चीज बेस है और ये चीज न्यूट्रल है। तो अब आप कहोगे कि मैम अगर Indicators हमारी मदद कर रहे हैं एसिड Bases वगैरह बताने में, तो क्या ये खुद से ही एसिड और बेस होते हैं? तो आंसर है बच्चों नो। Indicators, माना कि Indicators हमारी मदद कर रहे हैं Acids और Bases में फर्क करने में, Acids और Bases का पता लगाने में, बट ये खुद से एसिड या बेस नहीं होते हैं, ये बस हमारी मदद करते हैं एसिड और बेस में फर्क करने में। तो ठीक है बच्चों, इंडिकेटर समझ आ गए। इंडिकेटर वो योद्धा है जो कहता है भाई हर चीज टेस्ट मत करो, अपनी सेहत का ध्यान रखो, मैं कर दूंगा तुम्हारा सारा काम। ठीक है बच्चों, चलिए फिर अब हम, अब जो है ये बात आती है कि आखिरकार फिर Indicators हमारी मदद करते कैसे हैं। कैसे इंडिकेटर बताता है कि यार ये चीज एसिडिक है, ये चीज बेसिक है। इंडिकेटर भी कुछ टेस्ट वेस्ट करते हैं कि इनके पास भी कोई माउथ होता है क्या? तो नहीं बच्चों, Indicators के पास एक सुपर पावर होती है। Indicators के पास एक सुपर पावर होती है, जिस पावर की मदद से वो हमें बताते हैं कि ये चीज एसिड है, ये बेस है और ये न्यूट्रल है। और वो सुपर पावर क्या है?
Indicators जो हैं बच्चों वो अपना कलर चेंज करते हैं। Indicators क्या करते हैं? Indicators एसिड या बेस में अपने रंग को बदल लेते हैं और उस रंग के बदलने से मुझे पता लग जाता है कि अच्छा ये चीज एसिड है, ओहो हो ये चीज बेस है। और भी बच्चों इंडिकेटर के पास सुपर पावर होती है, कुछ स्मेल से रिलेटेड भी Indicators होते हैं, बट वो हमें अभी नहीं पढ़ने। हमें अभी कौन से Indicators पढ़ने हैं? हमें वो वाले Indicators पढ़ने हैं जिनकी सुपर पावर क्या है कि वो अपना रंग बदल सकते हैं, वो अपना कलर चेंज कर सकते हैं। तो ये सुपर पावर है, जरा इसको सजा देते हैं ना, ऐसे सुपर पावर एकदम <laughs> ऐसे बढ़िया से सजा देते हैं सुपर पावर को। So what is the super power of Indicators जो हम पढ़ने वाले हैं कि वो कलर चेंज की मदद से हमें बताते हैं कि ये एसिड है या ये बेस है। ठीक है बच्चों, तो अब जैसे हमने Acids और Bases की क्लासिफिकेशन पढ़ी है, वैसे ही आइए Indicators की भी क्लासिफिकेशन पढ़ लेते हैं। तो Indicators बच्चों वही सेम है, Indicators को भी हम क्लासिफाई करते हैं into natural Indicators and into synthetic Indicators. अब क्या आपको नाम से ही पता लग रहा है कि नेचुरल इंडिकेटर कौन सा होगा और सिंथेटिक इंडिकेटर कौन सा होगा? जी हाँ बच्चों, नेचुरल Indicators ऐसे Indicators which are obtained from nature, ऐसे Indicators which are obtained from nature are called natural Indicators. ठीक है, और सिंथेटिक नाम से ही पता लग रहा है, Indicators जो हम इंसानों द्वारा ही लेबोरेटरीज में बनाए जाते हैं, मेड आर्टिफिशियली इन लेबोरेटरीज, उनको कहा जाता है my dear students synthetic Indicators. अब आइए एग्जाम्पल देख लेते हैं। अपने नेचुरल Indicators के एग्जाम्पल्स हैं बच्चों जो हमने अपने इस चैप्टर में पढ़ने भी हैं, वो है लिटमस, टर्मरिक, चाइना रोज। ये तीन बच्चों नेचुरल Indicators अभी हमने डिटेल में पढ़ने हैं और बहुत सारे एग्जाम्पल्स होते हैं, बट ये आप तीन देखिए and many more etcetera. Synthetic Indicators के बच्चों एग्जाम्पल्स देखिए आप, मिथाइल ऑरेंज, ठीक है, मिथाइल ऑरेंज नाम से घबराना नहीं है बच्चों, हमने अभी इनकी डिस्कशन नहीं करनी है, हमें सिर्फ नेचुरल Indicators ही पढ़ना है, बट हमें नॉलेज होनी चाहिए सिंथेटिक Indicators के बारे में भी। बच्चों मिथाइल ऑरेंज हो गया, फिनोफ्थलीन एंड सो ऑन। ठीक है बच्चों, तो ये हमारे नेचुरल Indicators के एग्जांपल्स हो गए, ये हमारे सिंथेटिक Indicators के एग्जांपल हो गए और ये हो गई हमारी डेफिनेशन। ठीक है बच्चों, तो जैसे कि मैंने आपको बताया कि इस चैप्टर में हम तीन नेचुरल Indicators को डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं, जो कि है हमारा लिटमस, देन है हमारा चाइना रोज, उसके बाद है हमारा टर्मरिक। तो आइए बच्चों एक एक करके हर एक नेचुरल इंडिकेटर को डिटेल में समझते हैं। चलिए, पहला नेचुरल इंडिकेटर है बच्चों लिटमस। क्या है हमारा? लिटमस है। ये हमारा एक नेचुरल इंडिकेटर है, ठीक है। The most commonly used natural indicator is litmus. It is extracted from lichens and it has a mauve या फिर purple color in distilled water. बच्चों लाइकन्स एक ऐसा सा पौधा होता है जिसको जब हम निचोड़ते हैं ना तो उसमें से एक लिक्विड निकलता है और उसको जब आप पानी में घोल दो तो हमें एक पर्पल कलर का सॉल्यूशन मिलता है। बच्चों अगर मैंने लिटमस जो हमारा उस पौधे से निकला है, अगर मैंने उसको पानी में घोल दिया तो हमें क्या मिलता है? एक बढ़िया सा पर्पल कलर लेते हैं, ठीक है, यस। तो हमें क्या मिलता है बच्चों? एक पर्पल कलर का सॉल्यूशन मिलता है। एंड my dear students, ये पर्पल कलर का सॉल्यूशन ही क्या है? ये पर्पल कलर का सॉल्यूशन ही है हमारा लिटमस का सॉल्यूशन। बट बच्चों लिटमस सॉल्यूशन के साथ साथ लिटमस जो है ना वो छोटी छोटी पेपर स्ट्रिप्स की भी फॉर्म में मिलता है हमें, ठीक है। It is available in the form of solution, जैसे कि मैंने आपको बताया, और in the form of strips of paper, छोटी छोटी पेपर स्ट्रिप्स की फॉर्म में भी ये हमें अवेलेबल होता है। और क्योंकि ये लिटमस का पेपर है तो इसका नाम हमने रख दिया लिटमस पेपर। अब ऐसा होता है ना, कभी हमें मार्केट में कोई कपड़ा पसंद आता है तो हम कहते हैं भैया इसमें जरा और कलर दिखाना। वैसे ही बच्चों लिटमस पेपर में भी हमारे पास कलर की वैरायटी होती है। जी हाँ बच्चों, लिटमस पेपर भी हमारा दो रंग का होता है, एक होता है हमारा रेड लिटमस पेपर और एक होता है हमारा ब्लू लिटमस पेपर। तो हमने क्या पढ़ लिया, लिटमस का एक तो हमारा सॉल्यूशन है, लिटमस का एक तो हमारा सॉल्यूशन है, ठीक है, और हमारे पास लिटमस पेपर है। और ये पेपर हमारे पास कैसा है, या तो रेड कलर में मिलेगा या फिर हमें ब्लू कलर में मिलेगा। It is available as generally available as red and blue litmus paper. These substances are neither acidic nor basic. जैसे मैंने बच्चों आपको अभी बताया कि इंडिकेटर्स माना कि हमारी मदद करते हैं बताने में कि ये एसिड है ये बेस है, बट वो खुद से एसिडिक या बेसिक नहीं होते हैं। ठीक है बच्चों, इतना क्लियर हो गया। आइए फिर देखते हैं कि हमारे लिटमस पेपर होते कैसे हैं। ये देखो बच्चों, ये होता है हमारा रेड लिटमस और ये होता है हमारा ब्लू लिटमस पेपर। ठीक है, तो अब जैसे हमने इंडिकेटर की सुपर पावर डिस्कस करी थी कि ये हमें एसिड और बेस में अंतर बताते हैं बाय चेंजिंग देयर कलर, तो आइए बच्चों देखते हैं कि कैसे, कैसे लिटमस हमें बताता है कि यार ये चीज एसिडिक है, ये चीज बेसिक है। अभी हम लिटमस पेपर में बात पे आएंगे, पहले हम लिटमस सॉल्यूशन की डिस्कशन करते हैं। Let us suppose बच्चों ये मेरे पास लिटमस सॉल्यूशन है, ठीक है, ये मेरे पास बहुत सारा, जैसे मैंने आपको बताया कि पर्पल कलर का लिटमस सॉल्यूशन है, ठीक है। अब मैंने क्या करा, अब मैंने क्या करा, मैंने एक टेस्ट ट्यूब, दो टेस्ट ट्यूब ली और थोड़ा थोड़ा सा मैंने दोनों में इंडिकेटर डाल दिया, ठीक है। ये लो, बड़ा इंटरेस्टिंग है बच्चों, मजा आने वाला है। यहाँ पे मैंने थोड़ा सा इंडिकेटर डाल दिया, यहाँ पे भी मैंने थोड़ा सा इंडिकेटर डाल दिया। अब बच्चों सबसे पहले मैं लेकर आई एसिड। सबसे पहले बच्चा मैं लेकर आई एक एसिड और मैंने इसमें डाला एसिड, ठीक है, एसिड तेजाब खतरनाक, तो मैंने इसमें डाला एसिड। तो जैसे कि मैंने अभी आपको बताया एसिड तेजाब खतरनाक, और खतरे का रंग क्या होता है? खतरे का रंग होता है लाल। तो जी हाँ बच्चों, जब हम लिटमस में एसिड डालते हैं या फिर एसिड में लिटमस डालो भाई, तरबूज चाकू पे गिरे या चाकू तरबूज पे गिरे, कटेगा तो तरबूज ही। सिमिलरली चाहे आप एसिड को लिटमस में डाल दो या लिटमस को एसिड में डाल दो, ऐसे कर दो या ऐसे कर दो, बात एक ही है। तो जब बच्चों एसिड लिटमस में जाएगा तो एसिड मतलब खतरा, खतरे का रंग होता है लाल। तो ये लिटमस जो पहले पर्पल रंग का था, अब इसका कलर क्या हो जाएगा बच्चों? अब इसका कलर हो जाएगा रेड, ठीक है। देख रहे हो कैसे इसने अपना कलर चेंज कर लिया, पहले ये पर्पल कलर का था, अब ये हो गया रेड। अब अगर बच्चों दूसरी तरफ मैंने डाला बेस, दूसरी तरफ अगर मैंने बेस डाला तो बच्चों B for base and B for blue. तो जी हाँ, सही पकड़े हैं। तो बच्चों जब हम बेस डालते हैं तो ये जो हमारा पर्पल कलर का लिटमस का सॉल्यूशन था ये हमारा ब्लू कलर में चेंज हो जाता है। तो देख रहे हो इस पर्पल से हमारा ये रेड और ये ब्लू कलर आ गया, आबरा का डाबरा हो गया, मैजिक हो गया। तो क्या अब मैम ये लिख सकती है कि in case of acids, in case of acids हमें पर्पल कलर रेड में बदलता दिखता है, पर्पल कलर रेड में बदलता दिखता है, and in case of bases हमें पर्पल जो कलर है वो ब्लू में बदलता दिखता है, ठीक है। तो ये तो हो गया बच्चों लिटमस के सॉल्यूशन की बात, लिटमस सॉल्यूशन की बात हो गई। अब हम आते हैं लिटमस पेपर पे, सॉरी अब हम आते हैं लिटमस पेपर पे। तो लिटमस पेपर हमारे पास दो कलर के हैं, एक है हमारा रेड लिटमस और एक है हमारा ब्लू लिटमस। तो बच्चों जैसे कि मैंने आपको बताया कि मैजिक हो रहा है, आबरा का डाबरा हो रहा है, तो बच्चों इस आबरा का डाबरा का हमें क्या लर्न करना है? आ ब रा। तो बच्चों ए बी आर। अब देखें इसका मतलब क्या है। देखो बच्चों इस ए बी आर का मतलब है acids turn blue litmus paper रेड। भाई ये तो सही में मैजिक कर दिया मैम ने। ए बी आर, आबरा का डाबरा का मतलब है कि acids turn blue litmus paper into red. तो बच्चों अगर मैंने इस ब्लू लिटमस पेपर पे दो बूंदे डाल दी एसिड की, अगर मैंने इस ब्लू लिटमस पेपर पे दो बूंदे डाल दी एसिड की, तो हमें देखने को मिलेगा कि ये जो ब्लू लिटमस पेपर है ना वो हमारा रेड कलर में चेंज हो जाएगा। ठीक है, और बच्चों अगर मैंने रेड लिटमस पर डाल दिया एसिड तो रेड रेड कुछ देखने को ही नहीं मिलेगा। तो जी हाँ, एसिड जो है वो ब्लू लिटमस को तो रेड करते हैं। क्या कहा मैम ने? एसिड्स जो हैं वो ब्लू लिटमस को तो रेड करते हैं, बट रेड लिटमस के केस में उनमें कोई चेंज नहीं आता, क्योंकि रेड रेड दिखना ही नहीं है हमें कुछ, है ना। ठीक है, अब बच्चों आते हैं दूसरे पे। आजकल जैसे चैटिंग होती है, टेक्सटिंग होती है, है ना, तो उसमें हम एक वर्ड यूज करते हैं कभी कभी ना, T T Y L, talk to you later, है ना, I don't know के लिए I D के <laughs> यूज करते हैं। वैसे ही एक होता है B R B. B R B का मतलब होता है बी राइट बैक, भाई मैं दो मिनट में वापस आ रहा हूं, है ना, be right back, B R B. तो अब उस बी आर बी का मतलब बच्चों बदलने वाला है। <laughs> अब इस बी आर बी का मतलब हो गया बच्चों bases turn red litmus paper blue. तो जी हाँ बच्चों, अगर मैंने इस रेड लिटमस पेपर पे दो बूंदे डाल दी बेस की, तो ये जो हमारा रेड लिटमस पेपर है वो कन्वर्ट हो जाएगा किस कलर में, वो चेंज हो जाएगा हमारा ब्लू कलर में। और अगर मैं ब्लू लिटमस पेपर पे बेस डाल दूंगी तो ब्लू ब्लू कुछ देखने को ही नहीं मिलेगा। तो यस, बेसिस रेड लिटमस को तो ब्लू करते हैं, बट रेड लिटमस को तो ब्लू करते हैं, बट ब्लू लिटमस पेपर पे हमें कोई चेंज देखने को नहीं मिलता। तो बच्चों क्या आपको, क्या आपको Acids की कहानी और Bases की कहानी समझ आ गई? क्या आपको Acids की कहानी और Bases की कहानी समझ आ गई कि कैसे हमारा जो लिटमस इंडिकेटर है वो कलर चेंज करके हमें बता रहा है कि हाँ भाई देखो, देखो वो कैसे हमें कलर चेंज करके बता रहा है कि ये चीज़ एसिडिक है, ये चीज़ बेसिक है। अब बच्चों एक और देखो, अगर मैंने इस लिटमस सॉल्यूशन में, अगर मेरे पास ये टेस्ट ट्यूब है, मैंने इसमें लिटमस का सॉल्यूशन ले लिया और मैंने इसमें कोई चीज़ डाली, मेरे को किसी ने एक जादुई पोशन दे दिया, ये लो पता लगाओ कि ये एसिड है, बेस है या न्यूट्रल है। तो बच्चा अगर आप इसमें वो जादुई बूंदे डालोगे, अगर इसका कलर हो गया लाल तो मतलब वो एसिड है, अगर इसका कलर हो गया ब्लू तो मतलब वो बेस है। बट अगर इसके कलर में कोई चेंज नहीं आया, मतलब वो चीज़ ना ही एसिडिक है ना ही बेसिक है। तो जो चीज़ ना ही एसिडिक होती है ना ही बेसिक होती है वो क्या होती है, वो न्यूट्रल होती है। ठीक है बच्चों, तो इसी से हम ये कंक्लूजन निकालते हैं कि ब्लू लिटमस जब रेड हो जाता है तो हमारे पास एसिडिक सॉल्यूशन होता है। देखो ना, आबरा का डाबरा, ठीक है, acidic solution, blue litmus red. जब रेड लिटमस ब्लू हो जाता है तो हमारे पास बेस होता है, बी आर बी। बेस जब होता है तो रेड लिटमस ब्लू हो जाता है। और अगर बच्चों कोई चेंज देखने को नहीं मिला तो वो सोल्यूशन ना ही एसिडिक है ना ही बेसिक है, मतलब वो बच्चों सोल्यूशन न्यूट्रल है। क्लियर हो गया? इतना समझ आ गया आपको? आया कि नहीं आया? चलो बच्चों, अब हम अपने अगले इंडिकेटर पे, अगले नेचुरल इंडिकेटर पे चलते हैं, जो कि है हमारा टर्मरिक। वीको टर्मरिक नह कॉस्मेटिक, ऐसी सी कोई याद आती है ना जी। तो बच्चों ये है हमारा टर्मरिक। टर्मरिक यानी कि हल्दी, जो हमारे घरों में भी मिलती है। और आप जानते हैं बच्चों कि इस हल्दी का कलर कैसा होता है? इस हल्दी का कलर होता है येलो। कैसा कलर होता है? येलो होता है। तो बच्चों जैसे हमारे लिटमस पेपर की स्ट्रिप्स होती है ना, वैसे ही हम टर्मरिक पेपर की भी स्ट्रिप्स बना सकते हैं। कैसे भला? देखो आप क्या करो, घर पे आपके पास हल्दी होगी, आप उसमें थोड़ा सा पानी मिला के उसका ना एक थिक पेस्ट बना लो। फिर बच्चों आप लो एक फिल्टर पेपर, ठीक है, फिल्टर पेपर एक स्पेशल पेपर होता है। फिल्टर पेपर आप लो और उस पर क्या करो, उस हल्दी वाले पेस्ट को अच्छे से अच्छे से रब कर दो, उस पर पूरे फिल्टर पेपर पे चढ़ा दो और उसको सुखा दो। तो बच्चों जब वो सूखेगा तो अपनी हल्दी येलो कलर की है, तो जो हमारा टर्मरिक पेपर होगा वो भी कैसा होगा, वो भी हमारा सही पकड़े हैं, वो भी बच्चों हमारा येलो कलर का होगा। तो ये है बच्चों हमारा टर्मरिक पेपर। ये क्या है, येलो कलर का हमारा टर्मरिक पेपर हो गया। ठीक है बच्चों, अब देखो, ओहो, अब टर्मरिक पेपर की सुपर पावर तो देखी नहीं हमने। देखो बच्चों, अब अगर मेरे पास है एसिड, अगर बच्चों मेरे पास है, अगर मेरे पास है एसिड और अगर मेरे पास है बेस, तो बेटा अगर मैंने इस टर्मरिक पेपर पे दो बूंदे एसिड की डाल दी तो मेरे प्यारे बच्चों ये जो टर्मरिक पेपर है ना वो येलो का येलो ही रहता है, उसमें कोई चेंज नहीं आएगा, ये येलो का येलो ही रहता है। बट अगर मैंने इस टर्मरिक पेपर पे दो बूंदे बेस की डाल दी तो ये येलो कलर का जो टर्मरिक पेपर है ना वो रेड में चेंज हो जाता है। Let us suppose मैंने दो बूंदे बेस की डाल दी तो ये येलो कलर का टर्मरिक पेपर जो है बच्चों वो रेड में चेंज हो जाएगा। बट एसिड के केस में कोई चेंज नहीं आएगा, एसिड के केस में वो येलो का येलो ही रहेगा। तो ये थी बच्चों टर्मरिक की सुपर पावर कि एसिड के केस में येलो का येलो ही, बेस के केस में येलो का रेड ही। और क्या आपने देखा है कि कभी कभार आपने भाई पहनी है व्हाइट कलर की शर्ट, कोई हल्के रंग का कपड़ा पहना है और उस पर गिर गया हल्दी का निशान, ओ हो हो हो, मम्मी से कितनी डांट पड़ती है ना। तो जब बच्चों वो कपड़ा धुल रहा होता है ना, तो कभी आप देखना, जब बच्चों वो कपड़ा धुल रहा होता है जिसपे हल्दी का निशान है, तो आप अगर उसको ध्यान से देखोगे, जब उस पे ऐसे ऐसे साबुन रगड़ा जाता है, तो साबुन क्या है बच्चों? साबुन हमारा बेस है, और जो हमारी हल्दी है, हल्दी या टर्मरिक, वो एक इंडिकेटर है जो बेस की प्रेजेंस में येलो से रेड हो जाती है। तो बच्चा जब हम उस हल्दी के निशान को साबुन से रगड़ते हैं तो आपको देखने को मिलेगा कि वो जो निशान है वो रेडिश कलर में चेंज हो जाता है। और क्यों हो जाता है? क्योंकि हल्दी एक इंडिकेटर है, जब आप उसको सोप से रगड़ रहे हो जो कि बेसिक इन नेचर है, तो वो इंडिकेटर अपना रंग बदलेगा और वो येलो से रेड हो जाएगा, क्योंकि हल्दी जो है वो येलो से रेड हो जाती है इन केस ऑफ बेस। तो ये बात समझ आई? देख रहे हो बच्चों, साइंस हर जगह है, बस देखने की जरूरत है, है कि नहीं? चलो बच्चों बहुत बढ़िया। तो अब हमने देख लिया अगर कोई कलर चेंज नहीं है, अगर येलो का येलो ही रहा तो हमारे पास एसिडिक सॉल्यूशन है, और अगर बच्चों येलो का रेड हो गया तो हमारे पास बेसिक सॉल्यूशन है। तो ये थी सुपर पावर बच्चों टर्मरिक की। अब जो हमारा नेक्स्ट नेचुरल इंडिकेटर है वो है बच्चों चाइना रोज, जिसको हम हिंदी में गुड़हल भी बोलते हैं, या फिर मे बी आपने हिबिस्कस भी नाम सुना होगा। हिबिस्कस तो शायद ज्यादा लोगों ने सुना होगा, है ना। तो बच्चों ये होता है हमारा एक नेचुरल इंडिकेटर, और इसको बनाना भी बहुत आसान है, ठीक है। इसमें क्या होता है बच्चों, आप क्या कर सकते हैं, आप ना ये अपना चाइना रोज की कुछ पत्तियां लो और उसको तोड़ के, कुछ पेटल्स के तोड़ के आप हॉट वाटर में उसको डुबो दो और कुछ घंटे के लिए छोड़ दो। तो आपको कुछ घंटों बाद देखने को मिलेगा बच्चों कि आपके पास एक लाइट, एक मिनट बढ़िया सा कलर लेते हैं, आपको देखने को मिलेगा कि आपके पास एक लाइट पिंक कलर का, ओहो ये तो वाइट ही हो गया, रुकिए बच्चों बढ़िया सा दिखाएंगे आपको। तो आपको देखने को मिलेगा कि आपके पास एक लाइट पिंक कलर आ जाएगा, और यही लाइट पिंक कलर बच्चों, यही लाइट पिंक कलर क्या है, हमारा इंडिकेटर है। तो अब बच्चों मैंने क्या करा, मैंने इस इंडिकेटर में डाल दिया एसिड। मैंने क्या करा, मैंने इसमें डाल दिया एसिड, और दूसरे केस में मैंने इसमें डाल दिया बेस। तो बच्चों जब मैं इस लाइट पिंक कलर में एसिड को डालूंगी तो पता है आपको क्या कलर देखने को मिलेगा? तो ये जो लाइट पिंक कलर है ना वो हमारा चेंज हो जाएगा किसमें, यस ये बढ़िया कलर है, ओहो एक सेकेंड, यस, वो बच्चों हमारा चेंज हो जाएगा डार्क पिंक, मेजेंटा, रेडिश के शेड में। तो अगर मैंने इस लाइट पिंक में एसिड की दो बूंदे डाल दी, तो दो बूंदे मतलब थोड़ा सा एसिड डाल दे, कहीं बच्चे कहें दो ही बूंदे डालनी है। तो बच्चों अगर मैंने इस अपने चाइना रोज के इंडिकेटर में जिसका लाइट पिंक कलर है उसमें एसिड डाल दिया तो इसका कलर चेंज होकर डार्क पिंक, मेजेंटा या फिर रेडिश शेड का हो जाता है। और अगर बच्चों मैंने इसमें बेस डाल दिया तो बेस डालने पे बच्चों इसका कलर जो है वो समवॉट डार्क ग्रीन हो जाता है। तो बेस के केस में हमारे पास ये कलर आया और एसिड के केस में हमारे पास ये कलर आया। पर लेट अस सपोज बच्चों मैंने एक ऐसी चीज डाली, लेट अस सपोज मैंने कुछ डाला, टिप टिप करके डाला और हमें कोई कलर चेंज देखने को नहीं मिला, हमें नो कलर चेंज देखने को मिला, तो मतलब वो चीज ना ही एसिडिक है ना ही बेसिक है। मैंने दो बूंदे डाली, कोई कलर चेंज नहीं हुआ, ना डार्क पिंक आया ना ग्रीन आया, मतलब वो दो बूंदे ना ही एसिडिक है ना ही बेसिक है। तो मतलब वो दो बूंदे कैसी हो गई, वो दो बूंदे हो गई हमारी न्यूट्रल सब्सटेंस की। तो देखिए बच्चों, देखिए चाइना रोज में हमारा अगर लाइट पिंक से डार्क पिंक हो जाता है तो हमारा एसिडिक सॉल्यूशन है, लाइट पिंक से ग्रीन हो जाता है तो बेसिक सॉल्यूशन है, और अगर कोई चेंज नहीं आता तो हमारे पास न्यूट्रल सॉल्यूशन है। देख रहे हो ना मैम ने कितनी मेहनत करके अपने बच्चा पार्टी के लिए सेम सेम कलर लिए थे <laughs> है ना। तो बच्चों मैंने ऐसे ये देखा कि अगर आपने ऐसे बढ़िया बढ़िया ड्राइंग करके और इन सब चीज़ों का यूज़ करो ना तो बहुत अच्छे से समझ आता है। कहते हैं ना a picture is worth a thousand words. मैं बोलती जाऊँ बोलती जाऊँ, बट अगर मैं एक इमेज बना दूं या आपको एक इमेज दिखा दूं तो आपको उससे ज़्यादा अच्छे से और ज़्यादा क्विकली समझ आ जाएगा। तो बच्चों क्या आपको Indicators क्लियर हो गए हैं कि नहीं हुए हैं, बताइए मुझे। Indicators में हमने अपने तीन Indicators पढ़े हैं बच्चों। एक हमने लिटमस पढ़ा है, एक हमने टर्मरिक पढ़ा है यानी कि हल्दी, और एक हमने पढ़ा है चाइना रोज। और इन तीनों के केस में, इन तीनों के केस में हमने इनकी सुपर पावर्स भी देख ली कि क्या-क्या हमारे कलर चेंजेस होते हैं। तो बच्चों अगर आपको भाई समझ आ गए हैं Indicators तो कमेंट्स में जरा ये डायमंड्स बना देना कि मुझे समझ आ गया है कि सबको क्रिस्टल क्लियर हो गया। ठीक है बच्चों, चलिए अब Indicators के बाद हमारा नेक्स्ट टॉपिक ऑफ डिस्कशन है Acid Rain. तो बच्चों अब Acid Rain क्या होती है, वही है, नाम से ही पता लग रहा है। As the name indicates, the rain containing an excess of acid is called acid rain. जब बच्चों बारिश में acids घुल जाते हैं तब वो बारिश जो है वो Acid Rain बन जाती है। अब आप कहेंगे कि मैम आखिरकार बारिश में ऊपर से बारिश नीचे गिर रही है तो वहां तक acids कैसे पहुंचे? सही बात भी है। तो बच्चों देखिए, अब आप जानते हैं कि जितनी भी फैक्ट्रीज हैं, इंडस्ट्रीज हैं, वो क्या हैं, वो कितना पॉल्यूशन, कितनी गैसेस जो है वो रिलीज करती हैं एटमॉस्फेयर में। कैसी कैसी गैसेस रिलीज करती हैं? कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज करती है, ठीक है, सल्फर डाइऑक्साइड रिलीज करती है, nitrogen dioxide and many other gases. तो बच्चों जब ये गैसेस हमारी एटमॉस्फेयर में रिलीज होती हैं तो ये ऊपर उड़ के जाती हैं, ऊपर एटमॉस्फेयर में जाती हैं, वहां पे हमारी वाटर ड्रॉपलेट्स होती हैं और ये उनके साथ मिलके Acids बना देती हैं। तो बेटा जी जो हमारी कार्बन डाइऑक्साइड है वो बनाती है अपना कार्बोनिक एसिड। यस, वो बनाती है कार्बोनिक एसिड। जो सल्फर डाइऑक्साइड है वो पहले सल्फ्यूरस एसिड बनाती है, फिर फर्दर रिएक्शन होने के बाद वो सल्फ्यूरिक एसिड बना देती है। और जो हमारी नाइट्रोजन डाइऑक्साइड है वो नाइट्रिक एसिड बनाती है। देख रहे हो अभी हमने पढ़ा कि ये क्या थे, ये Acids हैं और ये पानी में जाके मिल गए हैं। तो सोचो बच्चों जब ये बारिश अब नीचे गिरेगी तो वो अच्छी वाली बारिश थोड़ी ना हुई, अब वो कैसी बारिश हो गई, वो Acid Rain हो गई। और ना वो हम ह्यूमंस को तो परेशान करती ही करती है, हम ह्यूमंस को तो हम पहुंचाती ही है, साथ ही में बच्चों एनिमल्स को, प्लांट्स को, इवन मॉन्यूमेंट्स को भी। देखिए Acid Rain हमें तो डैमेज करती ही है, बिल्डिंग्स को, हिस्टोरिकल मॉन्यूमेंट्स को, प्लांट्स और एनिमल्स, इनको भी खतरा है Acid Rain से। अब आप जानते हो जो हमारा ताजमहल था ना, वो पहले प्योर वाइट मार्बल का था, बट बच्चों विद टाइम Acid Rain होने की वजह से वो पीला पड़ गया है। तो देख रहे हैं बच्चों Acid Rain से जो डैमेज हुई है, तो इसलिए बच्चों हमें अपने एनवायरनमेंट को क्या करना है, प्रिजर्व करना है, ये हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी है। ठीक है बच्चों, इतना आपको क्लियर हो गया, Acid Rain तक सब समझ आ गया। बहुत बढ़िया बच्चों, बहुत ही बढ़िया। तो बच्चों अब हमने Acids पढ़ लिया, Indicators पढ़ लिया, Bases पढ़ लिया। अब बात आती है, अब मैं आपसे ये सवाल पूछती हूँ कि अगर मैं एक एसिड और एक बेस को मिला दूं, अगर मैं एक एसिड और एक बेस को मिला दूं तो क्या होगा? बताइए बताइए, सोचिए सोचिए कि अगर मैंने एक एसिड और एक बेस को मिला दिया तो क्या होगा। <laughs> मैं ही बताती हूँ, ठीक है। देखो बच्चों <coughs> जब हम एक एसिड और बेस को मिलाते हैं तो हमें मिलता है बच्चों क्या, हमें मिलता है सॉल्ट और वाटर। घबराना नहीं है, अभी इसको समझते हैं। जैसे बच्चों एक एग्जाम्पल देखो, गर्मियों में तो हम भाई बढ़िया ठंडे पानी से नहाते हैं, बट सर्दियों में हम क्या करते हैं, सर्दियों में ना हमसे ठंडे पानी से तो नहीं नहाया जाता, मतलब कुछ लोग नहा भी लेते हैं बट बाकी लोग क्या करते हैं, आधी बाल्टी भरते हैं गर्म पानी की और आधी बाल्टी भरते हैं ठंडे पानी की, ताकि इक्वल इक्वल गर्म पानी ठंडा पानी वो क्या करे, एक दूसरे से लड़ाई करे, युद्ध करे और हमें एकदम परफेक्ट टेम्परेचर का पानी मिले जिससे हम नहा सकें। सिमिलरली बेटा जब हम एसिड और बेस को मिक्स करते हैं तो एसिड भी अपने हथियार लेके बैठा होता है, बेस भी अपने हथियार लेके बैठा होता है और इनके बीच में से ढिशुम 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 फाइट होती है। तो बच्चों इनकी फाइट के बाद क्या होता है, एसिड और बेस जो है जब वो मिल जाते हैं तो वो एक दूसरे के नेचर को कैंसल कर देते हैं, वो एक दूसरे के नेचर को बच्चों नष्ट कर देते हैं। क्या कर देते हैं? नष्ट कर देते हैं। तो अब जो चीज बन के आती है वो ना ही एसिडिक होती है ना ही बेसिक होती है, क्योंकि एसिड और बेस जो है वो नेचर नष्ट हो चुका है। तो जो चीज बन के आई बच्चों वो ना ही एसिडिक है ना ही बेसिक है, तो वो चीज बच्चों क्या हो गई? जी हाँ, सही पकड़े हैं, वो चीज होती है बच्चों न्यूट्रल। तो जब एसिड और बेस रिएक्ट करते हैं तो एक न्यूट्रल सब्सटेंस बनता है और साथ ही में बनता है पानी, और ये neutral substance is nothing but salt. अब इससे पहले कोई कहना मैम सॉल्ट मतलब जो हमारे खाने में डलता है, टाटा नमक, देश का नमक, वो भी बच्चों सॉल्ट है, but it is <clears throat> one of the example of salt. सिर्फ वही सॉल्ट नहीं होता, सिर्फ वही नहीं बनता, वो भी बनता है और बहुत सारे सॉल्ट्स और होते हैं। ठीक है बच्चों, तो जब एसिड और बेस रिएक्ट करता है तो सॉल्ट बनता है जो कि न्यूट्रल है, क्योंकि एसिड और बेस के रिएक्शन से उन दोनों का नेचर नष्ट हो चुका है और हमारे को एक न्यूट्रल सब्सटेंस मिलता है जो कि है सॉल्ट, और साथ ही में मिलता है पानी। और क्योंकि बच्चों हमें एक न्यूट्रल सब्सटेंस मिल रहा है, एसिड और बेसिस का नेचर जो है वो नष्ट हो रहा है, तो इस पूरे रिएक्शन को बेटा जी कहा जाता है Neutralisation रिएक्शन। क्या कहा जाता है? Neutralisation रिएक्शन कहा जाता है। देखिए, when an acidic solution is mixed with a basic solution, both the solutions neutralize the effect of each other. ये एक दूसरे के नेचर को नष्ट कर देते हैं। When an acid solution and a base solution are mixed in suitable amount, both the acidic nature of the acid, ये important है, both the acidic nature of the acid and the basic nature of the base is destroyed. Acid का जो नेचर है खत्म, बेस का जो नेचर है खत्म। तो भाई जब एसिड और बेसिक नेचर ही नहीं रहा तो वो चीज क्या हुई? जो चीज बनी वो न्यूट्रल ही तो होगी, ना एसिड ना base. The resulting solution is neither acidic nor basic, जैसे कि मैम ने आपको बताया। ये बात तो है मैम, सही बात है, बता रही है, है ना। चलिए बच्चों, फिर है in neutralisation reaction heat is always produced और इवॉल्व। अब बच्चों ये चीज इंपॉर्टेंट है, जब Neutralisation रिएक्शन होता है ना तो लेट अस सपोज आपके पास एक बीकर है, ठीक है, लेट अस सपोज आपके पास एक बीकर है, ठीक है। आप पहले रिएक्शन करने से पहले इस बीकर को हाथ लगा के देखना, ये नॉर्मल टेम्परेचर पे होगा। अब आप इसमें एसिड और बेस डाल दो, ठीक है। अब आप क्या करो, अब आप इसमें एसिड डाल दो, एक मिनट, अब आप इसमें एसिड डाल दो और बेस डाल दो। तो जब बच्चों एसिड और बेस के बीच में रिएक्शन होगा, Neutralisation रिएक्शन होगा, तो बच्चों हमेशा हीट जो है वो निकलती है। तो रिएक्शन हो जाने के बाद अगर आप इसको फिर से हाथ लगाएँगे तो आपको देखने को मिलेगा कि ये गर्म हो चुका होगा, क्योंकि बच्चों जब भी Neutralisation रिएक्शन होता है तो हीट हमेशा निकलती ही है। तो हम कह सकते हैं कि जब भी एसिड और बेस रिएक्ट करते हैं तो बनता है बेटा एक न्यूट्रल सब्सटेंस जो कि है सॉल्ट, साथ में मिलता है पानी और साथ में जो है हीट।
निकलती है, ठीक है। The heat evolve raises the temperature of the reaction mixture, जैसे कि मैंने आपको बताया कि इसका जो टेम्परेचर है वो बढ़ जाएगा, ठीक है बच्चों। फिर देखो, in neutralisation reaction a new substance is found. अरे भाई मैम ने भी यही बताया है। This is called salt, पर सॉल्ट मतलब टाटा नमक, देश का नमक नहीं, वो भी सॉल्ट है। देखिए NaCl जो हमारा सॉल्ट है जिसके बारे में आप बात कर रहे हैं, it is one of the example of salt. सिर्फ वही सॉल्ट नहीं है, वो सॉल्ट का एक एग्जाम्पल है, ठीक है। This is called salt. Salt में भी एसिडिक, बेसिक और न्यूट्रल इन नेचर। बच्चों ये लाइन इंपॉर्टेंट है, इसको देखो बच्चों अच्छे से समझते हैं। तो जैसे कि मैंने आपको एग्जाम्पल दिया कि जब हम सर्दियों में नहाते हैं तो हम क्या करते हैं, हम कहते हैं कि भाई हमें ना ठंडे पानी से नहीं नहाना, तो हम क्या करते हैं, बाल्टी में गर्म और ठंडा पानी भरते हैं। तो जब बच्चों मेरे पास इक्वल अमाउंट ऑफ वाटर है, अगर मैंने इक्वल अमाउंट ऑफ गर्म और इक्वल अमाउंट ऑफ ठंडा पानी एकदम आधा आधा परफेक्टली आधा आधा मिक्स करा, तो जो मुझे पानी मिलेगा वो एकदम परफेक्ट टेम्परेचर का होगा, एकदम बढ़िया पानी होगा। अब बच्चों नेक्स्ट केस लेके देखो, नेक्स्ट केस में मैंने क्या करा, नेक्स्ट केस में मैंने ना गर्म पानी ज्यादा ले लिया, ठीक है, और ठंडा पानी थोड़ा कम लिया, ठीक है। यहाँ पे मैंने इक्वल इक्वल लिया था, यहाँ पे मैंने इक्वल इक्वल लिया था, यहाँ पे मैंने गर्म पानी ज्यादा ले लिया, ठंडा पानी कम ले लिया, तो जो मुझे अब फाइनल बाल्टी में पानी मिलेगा वो क्या होगा, गर्म होगा, ठीक है, ज्यादा गर्म होगा। तीसरे केस में बच्चों मैंने बाल्टी में क्या लिया, गर्म पानी कम लिया और ठंडा पानी ज्यादा लिया, तो जो बाल्टी में मुझे पानी मिलेगा आखिरकार वो हमारा ठंडा होगा। यहाँ पे बच्चों एकदम परफेक्ट पानी होगा, यहाँ पे हमारा गर्म पानी होगा और यहाँ हमारा ठंडा पानी होगा। सिमिलरली बच्चों जब मैं एसिड और बेस का रिएक्शन करवा रही हूँ और मुझे मिल रहा है सॉल्ट एंड वाटर, तो अगर बच्चों एसिड और बेस की ताकत इक्वल है, अगर एसिड के पास भी इक्वल पावर है, बेस के पास भी इक्वल पावर है, तो जो सॉल्ट बनेगा वो कंप्लीटली न्यूट्रल बनेगा। उसमें ना ही मतलब एसिड और बेस एक दूसरे को कंप्लीटली नष्ट कर देंगे क्योंकि वो दोनों इक्वली पावरफुल हैं। तो क्या होगा, जब एसिड और बेस की ताकत सेम है तो क्या होगा, जो सॉल्ट बनेगा वो कैसा बनेगा, न्यूट्रल बनेगा। कैसा बनेगा, न्यूट्रल बनेगा। नेक्स्ट केस देखो, अगर बच्चों एसिड ज्यादा ताकतवर है बेस से, जैसे मैंने यहाँ पे गर्म पानी ज्यादा ले लिया तो मुझे ओवरऑल पानी कैसा मिला, गर्म ही मिला। अगर मेरा एसिड बेस से ज्यादा ताकतवर है तो क्या होगा, माना कि वो एक दूसरे को नष्ट कर देंगे, बट क्योंकि एसिड ज्यादा ताकतवर था तो जो यहाँ पे मेरा सॉल्ट बनेगा उसमें थोड़ी बहुत एसिड प्रॉपर्टी आ जाएगी। तो अब इस केस में मुझे एसिडिक सॉल्ट मिलेगा।
फिर से रिपीट कर रही हूँ, अगर मेरा एसिड बेस से ज़्यादा ताकतवर है तो माना कि वो एक दूसरे से युद्ध करेंगे, बट एसिड क्योंकि ज़्यादा ताकतवर है तो वो युद्ध जीत जाएगा और जो सॉल्ट हमें मिलेगा वो एसिडिक इन नेचर होगा। तीसरा केस देखो बच्चों, अगर उस युद्ध में बेस ज़्यादा ताकतवर है, अगर उस युद्ध में युद्ध में बेस ज़्यादा ताकतवर है तो फिर से एसिड और बेस लड़ेंगे, बट क्योंकि बेस ज़्यादा ताकतवर है तो बेस जीत जाएगा और जो मुझे सॉल्ट मिलेगा वो बेसिक इन नेचर होगा। तो मैंने ये बोला कि अगर एसिड और बेस इक्वली ताकतवर है तो हमें क्या मिलेगा, एक न्यूट्रल सॉल्ट मिलेगा। इक्वली या तो ताकतवर है या इक्वली वीक है, ताकतवर है तब भी हमारे को क्या मिलेगा, दोनों एक दूसरे को बढ़िया से युद्ध करेंगे, नष्ट हो जाएगा। अगर वीक है तो बेचारे युद्ध ही नहीं कर पाएंगे, है ना। तो अगर एसिड और बेस में इक्वल इक्वल ताकत है तो हमारे को न्यूट्रल सॉल्ट मिलेगा। अगर एसिड ज़्यादा ताकतवर है तो एसिडिक सॉल्ट मिलेगा, अगर बेस ज़्यादा ताकतवर है तो बेसिक सॉल्ट मिलेगा। आई होप कि आपको ये पॉइंट क्लियर हो गया होगा। This is called salt. Salt में भी एसिडिक, बेसिक और न्यूट्रल इन नेचर। तो क्या आपको ये पॉइंट क्लियर हो गया? हुआ कि नहीं हुआ? <laughs> चलिए बच्चों बहुत बढ़िया। अब हम चलते हैं नेक्स्ट टॉपिक। तो अब अगर हम Neutralisation को बच्चों कंक्लूड करना चाहें तो neutralisation can be defined as follows. The reaction between an acid and base is known as neutralisation. Salt and water are produced in this process along with heat. तो देखिए बच्चों, एसिड और बेस मिलके मुझे सॉल्ट एंड वाटर दे रहे हैं और साथ में हीट भी प्रोड्यूस हो रही है। The following reaction is an example of neutralisation reaction. बच्चों हमारा एक वर्ल्ड फेमस एग्जाम्पल है HCl जो कि एक एसिड है। अगर मैं उसको NaOH जो कि एक बेस है उसके साथ रिएक्ट कराऊं तो मुझे सॉल्ट मिलेगा NaCl, साथ में मुझे मिलेगा पानी और साथ में हमारी हीट भी प्रोड्यूस होगी। ठीक है बच्चों, क्लियर है, समझ आ गया आपको? चलिए तो बच्चों अब, अब आप कहोगे कि मैम ये जो आपने हमें इतनी मेहनत करके, एंड आई होप अच्छे से क्लियर भी कर दिया होगा, तो मैम आपने इतनी मेहनत करके हमें Neutralisation पढ़ाया, तो क्या भाई इस Neutralisation का कोई फ़ायदा भी है कि मैम एवं ही पढ़ा दिया कि पढ़ लो? नहीं बेटा, Neutralisation टॉपिक इसलिए इतना इंटरेस्टिंग है क्योंकि हमें अपनी आसपास की दुनिया में ये देखने को मिलता है। तो देखिए बच्चों, Neutralisation इन एवरीडे लाइफ। पहला है बच्चों इनडाइजेशन। पहला क्या है? इनडाइजेशन। जैसे कि मैंने आपको अभी ही बताया, जब हम बहुत सारी patty, chocolate, burger, pizza, chowmein ये सब खा लेते हैं तो क्या होता है, हमारी स्टमक में एक्सेस एसिड प्रोड्यूस होता है। Our stomach contains hydrochloric acid which helps to digest food, but too much of acid in the stomach causes indigestion, बदहजमी होती है, जिसकी वजह से बच्चों हमारे को जलन होती है, पेट में दर्द होता है, एसिडिटी हो जाती है। तो बच्चों अब हमने जान लिया है कि अगर पेट में एसिडिटी हो रखी है तो उस एसिड के नेचर को, उस एसिड को नष्ट कौन कर सकता है?
बेस कर सकता है। इसलिए मैंने आपको पीछे बताया मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड क्या था, मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड एक बेस है। तो जब हमारे को एसिडिटी होती है, पेट में एसिड है, तो हम बेस को कंज्यूम करते हैं ताकि बेस और एसिड अंदर जाके युद्ध करें और क्या हो जाए, न्यूट्रलाइज हो जाए और हमें एसिडिटी से राहत मिल जाए। ठीक है बच्चों, to relieve indigestion we take an antacid, जैसे कि मैंने आपको बताया, such as milk of magnesia, मतलब magnesium hydroxide which contains magnesium hydroxide. अरे क्या बात है मैम, तो ऐसे लाइन आने से पहले ही बता देती है। <laughs> It neutralises the effect of excess acid. तो ये जो मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड है ये एक बेस है, वो हमारी बॉडी में जाके एसिड के साथ युद्ध करेगा और एक दूसरे को वो दोनों नष्ट कर देंगे, न्यूट्रलाइज हो जाएगा और सब कुछ बढ़िया बढ़िया हो जाएगा। ठीक है बच्चों, बट ये चीज़ हमें ध्यान रखनी है कि ये एक टेम्पररी सोल्यूशन होता है, ये नहीं कि भाई चॉकलेट पिज्जा बर्गर पैटी खाते रहो और साथ में अपना मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड डाइजिन डूजिन लेते रहो। नहीं बच्चों, हमें अच्छे से मतलब बैलेंस डाइट लेनी है, है ना, कि ग्रीन वेजिटेबल्स भी खानी है, कभी कभार बाहर खा भी खा सकते हो, अच्छे से एक बैलेंस डाइट लेनी है। नेक्स्ट है बच्चों हमारा चींटी ने काट लिया। उई, चींटी जब काटती है बच्चों तो वो हमारी बॉडी में, जैसे कि मैंने आपको अभी बता चुकी हूँ, ये सब हम इस चैप्टर में ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। चींटी काटती है तो वो एक फॉर्मिक एसिड रिलीज करती है हमारी बॉडी में, जिसकी वजह से क्या होता है, लाल हो जाता है हाथ, जलन होती है, है ना। तो बच्चों अब अगर चींटी हमें काट गई तो हम क्या कर सकते हैं, the effect of acid can be neutralised by rubbing moist baking soda. बच्चों मैंने आपको बताया है कि जो हमारा बेकिंग सोडा है वो एक बेस है, हाँ कि ना, बताया है कि नहीं। तो बच्चों अगर मैं बेकिंग सोडा जो कि एक बेस है उसे वहां रब कर दूं जहां पे मुझे चींटी ने काटा है, जहां पे एसिड लगा हुआ है, तो क्या होगा, एसिड और बेस एक दूसरे को न्यूट्रलाइज कर देंगे और मुझे पेन से, इरिटेशन से राहत मिलेगी। या तो बच्चों हम बेकिंग सोडा रब कर सकते हैं थोड़ा सा गीला करके, या फिर calamine solution which contains zinc carbonate, ये भी हमारा बेसिक के नेचर होता है, आप ये भी लगा सकते हैं। सिंपल सी बात है, चींटी ने काटा, उसने एसिड रिलीज करा, हमें उस एसिड को न्यूट्रलाइज करना है, मतलब सब कुछ एकदम उसके नेचर को खत्म ही कर देना है, नष्ट ही कर देना है। तो उसके लिए हम किसको लेकर आएंगे, बेस को लेकर आएंगे। एसिड और बेस रिएक्ट करेंगे, न्यूट्रल हो जाएंगे और हमारे को पेन से राहत मिल जाएगी। नेक्स्ट है बच्चों सॉइल ट्रीटमेंट। <clears throat> तो बच्चों जैसे कि मैंने अभी आपसे बात करी कि Acid Rain होती है, पेड़ पौधे नष्ट होते हैं, तो अब ये Acid Rain ऑब्वियसली बात है सॉइल पे भी गिरेगी, सॉइल क्या हो जाएगी, एसिडिक हो जाएगी। और जैसे कि आजकल आप जानते हो कि बहुत ज़्यादा केमिकल फर्टिलाइजर्स का भी यूज़ होता है सॉइल की यू नो वो बढ़ाने के लिए, सॉइल की प्रॉपर्टीज़ को बढ़ाने के लिए कि क्रॉप्स वगैरह भी अच्छी प्रोड्यूस हो, तो काफ़ी ज़्यादा केमिकल फर्टिलाइजर्स यूज़ होते हैं। कुछ अमाउंट में तो अच्छी बात है, बट जब हम उसको एक्सेस में यूज़ करते हैं तो उसकी वजह से आखिरकार है तो वो केमिकल्स ही, तो उसकी वजह से बच्चों हमारी सॉइल क्या हो जाती है, एसिडिक या बेसिक हो जाती है। मतलब हमारी सॉइल में जब इतने केमिकल्स जाएंगे तो हमारी सॉइल जो है वो खराब हो सकती है। Plants do not grow well when the soil is either acidic और टू बेसिक। जब बहुत ज़्यादा एसिडिक या बहुत ज़्यादा बेसिक सॉइल हो जाएगी तो बच्चों प्लांट्स उसमें नहीं उग पाएंगे। तो अब बच्चों दो केसेस हैं, दो केसेस हैं, या तो हमारी सॉइल क्या हो जाए, या तो हमारी सॉइल हो जाए एसिडिक या फिर हमारी सॉइल हो जाए बेसिक। तो मेरे प्यारे बच्चों, मैंने अभी आपको बताया कि अगर मुझे एसिड की नेचर को ख़त्म करना है, उसका खात्मा करना है, तो मुझे क्या डालना पड़ेगा, मुझे बेस डालना पड़ेगा। तो बेटा जी अगर मेरी सॉइल बहुत ज़्यादा एसिडिक हो गई है तो मैं उसमें बेस डालूंगी। अब उल्टा आ जाओ, अगर मेरी सॉइल बहुत ज़्यादा बेसिक हो गई है, वो भी अच्छी बात नहीं है, तो उस बेस को न्यूट्रलाइज करने के लिए मुझे क्या डालना पड़ेगा, सॉइल में एसिड डालना पड़ेगा। ठीक है, तो देखिए बच्चों, अगर सॉइल बहुत ज़्यादा एसिडिक हो गई है तो हम उसको बेस से ट्रीट करते हैं, जैसे कि क्विक लाइम, स्लेक्ड लाइम एटसेट्रा। ये कुछ बच्चों बेसिस के एग्जाम्पल है। क्विक लाइम मतलब कैल्शियम ऑक्साइड, स्लेक्ड लाइम मतलब कैल्शियम हाइड्रोक्साइड। ये कुछ बेसिस हैं जो कि आप अपनी सॉइल में डाल सकते हैं अगर आपकी सॉइल क्या हो गई है, बहुत ज़्यादा एसिडिक हो गई है, तो एसिड और बेस रिएक्ट करके न्यूट्रल हो जाएंगे तो सॉइल बढ़िया हो जाएगी। अगर सॉइल बेसिक हो गई है तो आप ऑर्गेनिक मैटर जैसे कि कंपोस्ट, आप बचपन में पढ़ चुके हो ना वो कंपोस्ट मैन्योर बचपन में पढ़ा था, तो उनमें क्या होता है, कंपोस्ट और मैन्योर में बच्चों एसिडिक चीजें होती हैं, उसकी प्रॉपर्टी एसिडिक होती है। देखिए <clears throat> organic matter releases acids which neutralises the base basic nature of the soil. तो अगर हमारी सॉइल बेसिक हो गई है तो आप उसमें क्या डाल सकते हैं, ये ऑर्गेनिक मैटर डाल सकते हैं, मैन्योर कंपोस्ट वगैरह डाल सकते हैं जिनकी एसिडिक प्रॉपर्टी है। तो एसिड बेसिस ये एक दूसरे से रिएक्ट करके एक दूसरे को न्यूट्रलाइज कर देंगे, एक दूसरे की प्रॉपर्टीज को नष्ट कर देंगे, नेचर को नष्ट कर देंगे, सब कुछ सुखी सुखी हो जाएगा, न्यूट्रल हो जाएगा। ठीक है बच्चों, इसके बाद आता है हमारा factory waste. If they are allowed to flow into the river bodies, the acids will kill the fish and other organisms. तो बच्चों जैसे कि मैंने आपको बताया कि जो हमारी इंडस्ट्रीज या फैक्ट्रीज हैं वो हवा में तो गैसेस रिलीज कर ही रही हैं, साथ साथ आप जानते हैं कि वो क्या करती हैं, वो बच्चों केमिकल से भरे पानी को एज इट इज रिवर में रिलीज कर देती हैं। अगर आप दिल्ली से हैं तो आपने यमुना रिवर का तो हाल देखा ही होगा, उसमें झाग है, उसकी इतनी बुरी हालत हो रखी है। तो क्यों होता है रिवर्स की इतना बुरी हाल, मतलब due to many reasons, but major reason क्या है कि इंडस्ट्रीज और फैक्ट्रीज जो है वो अपना केमिकल से भरा हुआ वेस्ट, केमिकल से भरा हुआ पानी एज इट इज क्या करती हैं, रिवर्स में रिलीज कर देती हैं। If they are allowed to flow into the rivers या फिर water bodies, the acids will kill the fish and other organisms. तो बच्चों अब जो पानी में हमारे एक्वेटिक एनिमल्स हैं, मछली जल की रानी है और बहुत सारे एक्वेटिक एनिमल्स हैं, वो भी मर सकते हैं, डाई कर सकते हैं, है ना, मतलब It's not good for them. The waste of many factories contain acids, chemicals हैं, acids हैं उनमें। तो अब बच्चों अगर मुझे उस एसिड को न्यूट्रलाइज करना है तो मुझे क्या करना पड़ेगा? उस पानी में जो हमारा वेस्ट वाटर है, जो Acids, जो केमिकल से भरा हुआ है, अगर मैं उसमें बेस डाल दूं तो क्या होगा? Neutralisation हो जाएगा, ना एसिड बचेगा ना बेस बचेगा, न्यूट्रलाइज हो जाएगा। तो अब अगर मैं इस पानी को रिवर्स में रिलीज करूंगी तो एक्वेटिक लाइफ को हार्म नहीं होगा। देखिए, the factory waste are therefore neutralised by adding basic substances. ये बच्चों मेरा फैक्ट्री का वेस्ट था जिसमें बहुत सारे क्या थे, जिसमें बहुत सारे एसिडिक चीजें थी, केमिकल्स थे। अब अगर मैं उसमें बच्चों बेस डाल दूंगी तो क्या होगा? Neutralisation रिएक्शन हो जाएगा। अब ये पानी हमारा बेटर हो चुका है। अब अगर हम इस पानी को नदियों में या वाटर बॉडीज में रिलीज करेंगे तो बच्चों एक्वेटिक लाइफ को जो है हार्म नहीं होगा। तो बच्चों क्या आपको <clears throat> ये सारा फैक्ट्री वेस्ट और Neutralisation इन एवरीडे लाइफ समझ आया? मजा आया? पहले मुझे ये बताओ कि मजा आया कि नहीं आया? आया कि नहीं आया? तो बस अगर मजा आया है तो भाई मेरे कुछ सवालों का जवाब भी दे दो, मैं भी देखूं कि आपको मजा आया कि नहीं, आपको समझ आया कि नहीं। चलिए बच्चों एक Quiz कर लेते हैं, आओ आओ चलो। पहला क्वेश्चन है बच्चों, the property which is common between vinegar and curd is that. चलिए बच्चों मैं आपको पांच सेकंड का टाइम देती हूं, मैं फाइव सेकंड्स वेट करती हूं, आप इसका आंसर पहले खुद सोचिए। The property which is common between vinegar and curd is that they have a sweet taste, bitter taste, tasteless या sour taste. And your time starts now. One, two, three, four, five. <laughs> तो बच्चों विनेगर क्या है? एसिड है। कर्ड क्या है? एसिड है। And acids are sour in taste. तो बच्चों विनेगर और कर्ड में क्या कॉमन चीज है, क्या कॉमन प्रॉपर्टी है? They have a sour taste. तो आंसर हो गया डी। तो क्या आपका आंसर डी था? <laughs> बहुत बढ़िया बच्चों। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन है बच्चों, one of the following is a medicine for indigestion. This is sodium hydroxide, magnesium hydroxide, manganese hydroxide, potassium hydroxide. और आपका समय शुरू होता है अब। चलिए वन टू थ्री फोर फाइव। तो बच्चों समय समाप्त हुआ और करेक्ट आंसर क्या हो गया? इनडाइजेशन, बदहजमी, एसिडिटी हो गई। तो मैंने आपको अभी तीन चार बारी बता चुकी हूँ कौन सा बेस यूज करते हैं बच्चों, मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड को यूज करा जाता है। मिल्क ऑफ मैग्नीशिया, ये सब जो हमारे डाइजीन एंटासिड्स हैं, one of the base used in them is magnesium hydroxide. Answer हो गया C. Next, which of the following will turn red litmus blue? और आपका समय शुरू होता है अब। One two three four and five. <laughs> तो बच्चों रेड लिटमस ब्लू हमने पढ़ा है आबरा का डाबरा ए बी आर, और दूसरी चीज हमने पढ़ी है B R B. Acids turn blue litmus red, bases turn red litmus blue. तो रेड लिटमस ब्लू पूछा है, रेड लिटमस ब्लू पूछा है, मतलब हमें इनमें से बेस को ढूंढना है। तो बच्चों विनेगर एसिड है, लेमन जूस एसिड है, सॉफ्ट ड्रिंक्स एसिड है, तो हमारा इनमें से बेस क्या हुआ? बेस हुआ बच्चों, सही पकड़े हैं, baking soda solution is basic in nature, तो वो क्या करेगा? वो रेड लिटमस को ब्लू करेगा। तो क्या आपका आंसर सी था? था कि नहीं भाई? सच सच बताओ। <laughs> चलो बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन है, Turmeric is a natural indicator on adding its paste to acid and base separately. Natural indicator लिया, acid में डाला, base में डाला, which color would be observed? और आपका समय शुरू होता है अब। 1 2 3 4 5। <laughs> समय समाप्त हुआ। <laughs> तो बच्चों टर्मरिक है वो नेचुरली हमारा येलो कलर का होता है, ठीक है। अगर मैं उसको एसिड में डाल दूं तो वो येलो का येलो ही रहता है, अगर मैं उसे बेस में डाल दूं तो वो येलो का रेड हो जाता है। तो अब हमने उसको एसिड और बेस में डाला तो क्या कलर देखने को मिलेगा? येलो इन बोथ नहीं, pink in acid yellow in base नहीं, yellow in acid red in base जी हाँ, red in acid blue in base नहीं। तो हमारा करेक्ट आंसर क्या हो गया? हमारा करेक्ट आंसर हो गया B, which is yellow in acid and red in base, yellow in acid and red in base, ठीक है। चलो बच्चों last question, products of neutralisation reaction are always are. जैसे कि आप जानते हो कि Neutralisation रिएक्शन होता है एसिड और बेस के बीच में, तो हमें क्या मिलेगा ये आपको बताना है और आपका समय शुरू होता है अब, और आप कोई लाइफलाइन नहीं यूज कर सकते, आपकी सारी लाइफलाइन खत्म हो गई है। <laughs> चलो बच्चों 1 2 3 4 5। तो बच्चों करेक्ट आंसर क्या हुआ? एसिड और बेस जब रिएक्ट करते हैं यानी कि Neutralisation रिएक्शन होता है तो हमें मिलता है सॉल्ट और हमें साथ में मिलता है पानी, और एक एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन साथ में बहुत ज़्यादा हीट भी प्रोड्यूस होती है, बट हीट तो प्रोड्यूस हो रही है, हमारे प्रोडक्ट्स क्या हो गए? Salt and water. तो बच्चों एसिड एंड बेस नहीं, एसिड एंड सॉल्ट नहीं, salt and water yes, salt and a base नहीं। तो हमारा करेक्ट आंसर हो गया बच्चों B, which is a salt and water. तो बच्चों क्वेश्चंस हो गए, क्वेश्चंस हो गए क्लियर, समझ आया कि नहीं आया? <laughs> तो बच्चों आज के चैप्टर में हमने Acids पढ़ा, हमने Bases पढ़ा, हमने सॉल्ट्स पढ़ा, हमने Indicators के बारे में भी जाना, हमने Neutralisation रिएक्शन के बारे में भी जाना, और हमने Neutralisation को अपनी रोजमर्रा की जिंदगी में हमें वो कैसे देखने को मिलती है हमने वो सब भी जाना। तो बच्चों क्या आपको ये चैप्टर समझ आया? जैसे कि मैंने आपको प्रॉमिस किया था कि इस चैप्टर के एंड तक आते आते आपको सारे कॉन्सेप्ट्स क्रिस्टल क्लियर हो जाएँगे, तो क्या मैं अपना वो प्रॉमिस रख पाई?
तो बच्चों अगर आपका जवाब है हाँ तो मुझे बहुत खुशी होगी, आप समझ ही सकते हैं। तो ठीक है बच्चों, इसी के साथ अपनी आज की क्लास खत्म करते हैं। आई होप आपको सब समझ आया होगा, मुझसे पढ़ने में मजा आया होगा। That's all for today from my side. Bye bye बच्चों।